दूसरे चरण का मतदान पूरा होने के साथ ही राजस्थान में लोकतंत्र का महापर्व समाप्त हो गया। इसके साथ ही दूसरे चरण के एक सौ बावन प्रत्याशियों सहित प्रदेश के सभी दो सौ छियासठ प्रत्याशियों का भाग्य ईवीएम में बंद हो गया। पहले चरण में मतदान कम होने के बाद राजनीतिक दलों व निर्वाचन मशीनरी ने मतदाताओं का जोश बढ़ाने का प्रयास किया। इसके बाद दूसरे चरण के मतदान में कुछ जगह मतदाताओं ने दम दिखाया और बाड़मेर में सबसे अधिक चौहत्तर और बांसवाड़ा में सत्तर पार मतदान गया। जोधपुर, बांसवाड़ा, जालोर, चित्तौड़गढ़ और कोटा में साल 2014 से ज्यादा मतदान हुआ। बाकी जगह प्रत्याशियों के मतदान बढ़ाने के प्रयास हार गए। प्रदेश में मतदान का कुल आंकड़ा इकसठ पॉइंट साठ परसेंट पहुँचने का अनुमान है। वहीं congress कार्यकर्ताओं ने धीमे मतदान, मतदाता सूची से नाम कटने और फर्जी मतदान जैसे करीब 300 शिकायतें दर्ज कराई। बाड़मेर में congress नेता harishchoudhary ने कुछ शिकायतों को लेकर धरना दिया। जोधपुर में congress प्रत्याशी करण सिंह ने भी फर्जी मतदान की शिकायत करते हुए धरना दिया। कुछ जगह मतदान बहिष्कार की खबरें भी आई, जहां प्रशासन की समझाइश के प्रयास भी कामयाब नहीं हो पाए। दिन भर मौसम के साथ ही सियासी पारा ऊपर नीचे होता रहा। सुबह अच्छी शुरुआत के बाद दिन में मतदान केंद्र पर कतारें दिखना बंद हो गई। शाम को फिर मतदान केंद्र पर लोग पहुंचना शुरू हुए, लेकिन मतदान केंद्रों पर ज्यादा रौनक नजर नहीं आई। कुछ जगह प्रत्याशियों और सरकारी कर्मचारियों के प्रयास से मतदान प्रतिशत बढ़ा, लेकिन प्रदेश में पिछले मतदान का आंकड़ा काफी दूर रह गया। वहीं बारां जिले के केरवालिया ग्राम पंचायत के देवपुरिया में सड़क नहीं बनने से खफा ग्रामीणों ने मतदान का बहिष्कार किया। प्रशासनिक अधिकारियों ने समझाइश के प्रयास भी किए, लेकिन यहां 400 में से एक भी मतदाता बूथ पर नहीं पहुंचा। ग्रामीणों का कहना है कि पक्की सड़क नहीं बनने तक मतदान का बहिष्कार जारी रहेगा। वहीं टोंक जिले में 3-4 जगह पानी की मांग को लेकर मतदान का बहिष्कार किया गया। ऐसी और खबरों के लिए देखते रहिए the Nagari media.